नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आलोक। स्वागत है आप सभी का आप सभी के अपने ही यूट्यूब चैनल Alok's Vlog पर। दोस्तों, आज की अपनी इस वीडियो में हम इस खूबसूरत पत्तियों वाले इंडोर पौधे schefflera के बारे में बात करने वाले हैं। schefflera की अगर बात करी जाए तो आप इसको इंडोर और आउटडोर दोनों जगह जो है वो ग्रो कर सकते हैं। इनकी मेनली तीन वैरायटीज आप सभी को देखने को मिलेंगी। एक ये वेरीगेटेड बड़े पत्तों वाली वैरायटी, दूसरी वेरीगेटेड डव साइज और तीसरी जो है इनकी प्योर ग्रीन पत्तों वाली वैरायटी। तीन वैरायटीज़ में मिलने वाला ये पौधा हर तरीके से जो है देखने में काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लगता है। आपको अगर कोई सी भी वैरायटी मिल जाए आप इसको ज़रूर लगाइए। आपका ये जो पौधा है ये बेस्ट एयर प्योरीफायर प्लांट है। आपके घर के अंदर जितने भी टॉक्सिक एलिमेंट होते हैं सबको एब्जॉर्ब करके ये एयर को प्योरीफाई करता है। अगर आपके घर में कोई स्मोक करने वाला है, अगरबत्तियाँ जलाई जाती हैं, रूम फ्रेशनर वगैरह का यूज किया जाता है, तो उनके कारण जितने भी फॉर्मेल्डिहाइड या बेंजीन वगैरह जो है वो रह जाते हैं एयर के अंदर, ये सबको जो है एब्जॉर्ब कर लेता है। आज की ये जो मेरी वीडियो है ये मोस्ट रिक्वेस्टेड वीडियो है। बहुत सारे लोग schefflera के बारे में बहुत सारी चीज़ें जानना चाहते थे, जैसे ये प्लांट अपनी पत्तियाँ एक एक करके क्यों गिराता जाता है, क्यों पत्तियाँ येलो होकर गिर जाती हैं, पौधों के पत्तियों के ऊपर क्यों अच्छे से चमक निकल के नहीं आती है, साथ ही साथ मेरा पौधा बहुत ही स्लो ग्रोथ करता है। इन सारी चीज़ों को आज हम इस वीडियो के अंदर कवर करेंगे। वीडियो के अंदर लास्ट तक बने रहिएगा। वीडियो पसंद आ जाए तो लाइक, कमेंट और शेयर भी ज़रूर कर लीजिएगा। साथ ही साथ मेरे वो दोस्त जो मेरी इस वीडियो पे नए हैं, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा, जिससे मेरे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को मिलती रहे। बात अगर इस पौधे की करी जाए तो आप इसको इंडोर और आउटडोर दोनों जगह जो है ग्रो कर सकते हैं। हालांकि जब इसको आप आउटडोर ग्रो करेंगे तो इसकी पत्तियां जो हैं इनके अंदर ये जो वेरिएशन दिख रहा है ये आपको ग्रीन कलर थोड़ा ज़्यादा देखने को मिलेगा, येलो थोड़ा कम देखने को मिलेगा। वहीं अगर आप इसको प्योर शेड में अंदर रख देंगे तो इसकी ब्रांचेज लैगी होकर लटकने लगेंगी, आपका ये पौधा देखने के में अच्छा नहीं लगेगा। तो मैं आप सभी को सजेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप इस पौधे को लगा रहे हैं तो घर का वो हिस्सा दीजिए जहाँ पर इनको मॉर्निंग की एक दो घंटे की सनलाइट मिल जाए, या फिर जो है पूरा दिन ये ब्राइट लाइट में जो है रखा रहे। मतलब एक अच्छी ब्राइट लाइट की आपके को आपके इस पौधे को ज़रूरत होती है अगर आप इसको इंडोर ग्रो करते हैं। वहीं अगर आप इसको आउटडोर रखते हैं तो आउटडोर में भी ये बहुत अच्छा चलता है। हालांकि वेरिएशन जो है वहाँ पर आपको थोड़ा अलग देखने को मिलेंगे पत्तियों के अंदर। बात करी जाए अगर इनकी सॉइल रिक्वायरमेंट की, एक हिस्सा मिट्टी, एक हिस्सा रेत, एक हिस्सा कंपोस्ट और एक हिस्सा जो है आप कोको पीट मिलाकर इनके लिए सॉइल मिक्सचर जो है वो प्रिपेयर कीजिए। 25 25 25 का रेशियो आप चार भाग में रखिएगा। उससे होगा क्या कि आपकी मिट्टी जो है वो वेल ड्रेन भी बनेगी, साथ ही साथ जो है मिट्टी जो होगी वो मॉइस्चर को होल्ड करने वाली भी होगी। आपको यहाँ पर दिख रहा होगा मेरी जो ये मिट्टी है ये बहुत अच्छी भुरभुरी मिट्टी है। इसके अंदर मैंने एक भाग कोकोपीट, एक भाग कंपोस्ट, एक भाग सैंड और एक भाग जो, भाग जो है आपकी garden सॉइल जो है वो मिलाकर मिट्टी को तैयार किया है। ये मेरा डॉप साइज का पौधा है और मैंने इसी साल इसको अपने garden के अंदर ऐड किया है। हाँ, एक चीज़ का आपको ध्यान रखना होगा कि बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है, थोड़ा स्लो ग्रोइंग प्लांट है। एक एक पत्तियाँ जो हैं आने में एक एक हफ्ते का समय लेती हैं, इस वजह से जो है पौधा आपके स्लो ग्रोइंग प्लांट में है और इंडोर रखने के लिए बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। इस पौधे के बारे में अगर इसकी फर्टिलाइज़र रिक्वायरमेंट के बारे में बात करी जाए तो बहुत कोई हैवी फर्टिलाइज़र रिक्वायरमेंट नहीं है। साल भर में दो बार आप फर्टिलाइज़र दे दीजिए, एक बार आप फरवरी में दीजिए, दूसरी बार जो है सितंबर में, उसी से खूब अच्छे से ग्रोथ कर भी करेगा और साथ ही साथ इनकी पत्तियों के ऊपर शाइन भी निकल के आएगी, वेरिएशन इनका बहुत ही खूबसूरत बनेगा। बात करी जाए आपके इस पौधे की तो पत्तियों को चमकदार बनाने के लिए आप इसके ऊपर मिस्टिंग भी कर सकते हैं। हफ्ते में एक बार सिर्फ मिस्टिंग करना है, बार बार मिस्टिंग करने से इसकी पत्तियां जो हैं वो सूख सूख कर जो है वो गिरने लगती हैं। आपको लगेगा कि आपसे ओवर वाटरिंग हो गई, लेकिन वहाँ पर मिस्टिंग भी जो है वो रीजन होती है। हालांकि ओवर वाटरिंग से भी आपके इस पौधे की पत्तियाँ जो हैं वो गिरती हैं, इनकी टिप्स ब्राउन होती हैं, पत्तियाँ येलो होकर जो हैं वो एक एक करके गिरती जाती हैं। तो ध्यान रखना है आपको, मिस्टिंग करनी है लेकिन हफ्ते में सिर्फ एक दो बार, बार बार नहीं करना है। अदर टाइम पर अगर आप अपने पौधों को पौधे की पत्तियों को चमकदार बनाना है तो आप इसके ऊपर सीवीड का जो है लिक्विड फर्टिलाइजर होता है उसका स्प्रे कर सकते हैं, कंपोस्ट टी जो आप बनाते हैं उसका स्प्रे कर सकते हैं, या फिर जो है रॉ मिल्क का भी स्प्रे आप अपने इस पौधे की पत्तियों पर कर सकते हैं। मेरे पास जितने भी मेरे इंडोर पौधे हैं मैं सब पर जो है एक चम्मच आपका गाय का दूध लेकर रॉ मिल्क, कच्चा दूध, और उसके बाद जो है अपने सभी इंडोर प्लांट की पौध पत्तियों को जो है 20 से 25 दिन के अंतराल पर जो है वो धुलता रहता हूँ। हालांकि जो है मैं सिर्फ एक ही फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल नहीं करता हूँ, जैसे कि मैं 15-15 दिन के अंतराल पर जो है इनके ऊपर फॉलिएज स्प्रे के लिए जो है अलग-अलग तरीके के फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल करता हूँ, seaweed, compost tea, raw milk, इसी तरीके से। बात अगर आपके इस पौधे की करी जाए जो है वाटरिंग रिक्वायरमेंट की, तो मैंने जैसे पहले ही बता दिया कि जैसे ही ओवर वाटरिंग होगी तुरंत ये पौधा जो है, जैसे देखिए यहाँ पर नीचे मेरी पुरानी पत्ती जो है इसमें दो तीन पत्तियां जो है निकल गई हैं। यूजुअली आपके schefflera के जो पौधे होते हैं इनके अंदर ये जो टोटल पत्तियों का जो एक ग्रुप होता है ये छः से आठ होता है, लेकिन यहाँ पर आपको दो दिख रहा होगा। तो हुआ क्या है कि इसके अंदर से जो है कुछ पत्तियाँ जो हैं वो टूट कर सूख कर गिर गई हैं। हालांकि ये पुरानी पत्तियाँ हैं बिल्कुल प्लांट के जो है इनिशियल टाइम की, तो वो तो गिर ही जाएंगी, लेकिन जब आप ओवर वाटरिंग करेंगे तो ऐसी ही कंडीशन देखने को मिलेगी, ऊपर से भी आपकी पत्तियां ऐसे एक एक करके गिरेंगी, फिर उसके बाद जो है पूरा ये पत्ती जो है वो नीचे से निकल जाएगी और आपका पौधा जो है पत्तियों के बिना देखने में काफ़ी ख़राब लगेगा और अच्छे से ग्रो नहीं करेगा। तो ओवर वाटरिंग नहीं करनी है, मिट्टी को चेक करके ही हमें अपने पौधे को पानी देना है। और दोस्तों लास्ट में जो सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछा गया था कि मेरा schefflera बहुत धीरे ग्रोथ कर रहा है, तो मैं आप सभी को बताना चाहूँगा ये स्लो ग्रोइंग प्लांट है। मैंने एक बार वीडियो के अंदर पहले भी बोला है अभी कि ये स्लो ग्रोइंग प्लांट है, इस वजह से इंडोर रखने के लिए बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। तो आपको बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपके पौधे की पत्तियां स्वस्थ हैं, अच्छे से निकल के आ रही हैं एक एक पत्तियाँ, पत्तियों के ऊपर जो है वो चमक अच्छे से है। तो घबराने की ज़रूरत नहीं है, प्लांट आपका ये ऑलरेडी स्लो ग्रोइंग होता है। विंटर के अंदर तो पूरा डोरमेंसी में रहता है, उस टाइम पर तो ग्रोथ इसके अंदर होती ही नहीं है, लेकिन बाकी टाइम में भी ये धीरे धीरे करके ग्रोथ करता है, तो घबराने की ज़रूरत आपको बिल्कुल नहीं है। I think मैंने सारी चीज़ों को जो है इस वीडियो के अंदर कवर कर लिया। कुछ रह जाता है तो आप लोग कमेंट करके बताइएगा। ऐसी ही किसी नई वीडियो नए अपडेट के साथ मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye bye and take care.